तो गाइस अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस माइक को फोन के साथ easily connect कैसे करना है तो मेरे पास जो device है Micro USB पॉड वाली device है and यह जो है Micro USB वाला connector है तो इस connector को मैं इसके साथ connect कर लेता हूँ पहले इसको इसमें डाल लेता हूँ and इसको जो है मैं प्रॉफर तरीके से अपने फोन में लगा लेता हूँ so इसको मैंने अपने फोन में लगा लिया है and अब मैं अपने फोन के सेटिंग में जाता हूँ OTG setting में जाता हूँ OTG on करूँगा जैसे ही मैंने OTG on किया आप देख रहे हूँगे इसके अंदर red color की light blink कर रही है तो इसका मतलब है कि ये जो है working के लिए start हो चुका है तो अम मैं इस वाले mic को on कर लेता हूँ मैंने इसको hold किया और ये देख सकते हो इसमें जो है proper green light जल चुकी है इसका मतलब ये है कि ये जो है phone के साथ connect हो चुका है So after connecting directly हर किसी phone के camera के साथ supportable नहीं होता है जैसे कि ये मेरे phone के साथ भी supportable नहीं है तो मेरे phone में inbuilt जो camera है उसके video mode में जाता हूँ and record करता हूँ तो कोई भी audio record नहीं होता that means guys ये मेरे phone के जो internal camera है उसके साथ ये mic supportable नहीं है तो इसके लिए मैंने क्या किया है ये जो है एक open camera करके application को मैंने download किया है and इसकी setting में मैं जाऊँगा और video setting में जब मैं आता हूँ तो इसको नीचे आने के बाद यहाँ पर एक audio source करके option आता है तो यहाँ पर मैंने external mic को on कर लिया है and guys इस mic से working start हो चुकी है